जी नमस्कार, मेरा नाम सनी श्रीवास्तव, स्वागत आपका exampur के टीचिंग स्कूल यूट्यूब चैनल पे। तो हाजिर हूं मैं आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन और नई सीरीज के साथ, जहां हम डिस्कस करेंगे भारतीय इतिहास के वो युद्ध जिन्होंने भारतीय इतिहास की दशा और दिशा दोनों को बदल के रख दिया। इन युद्धों को आप ऐसे समझिए कि ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इम्पॉर्टेंट है ही, पर भारतीय इतिहास का क्या एक जरिया रहा है, भारतीय इतिहास की क्या एक गति रही है, उनको समझने में भी ये आपके बहुत काम आने वाली है। ठीक, तो स्टार्ट करते हैं इंडियन हिस्ट्री के वो बैटल्स जिन्होंने इंडियन हिस्ट्री के कोर्स को क्या कर दिया, चेंज कर दिया, यानी वो युद्ध जिन्होंने भारतीय इतिहास की दिशा बदल दी। और इन युद्धों में सबसे पहले जिन युद्ध पर मैं जिस युद्ध पे मैं चर्चा करना चाहता हूं वो युद्ध कोई और नहीं बल्कि क्या है, झेलम का युद्ध, जिसे हम वॉर ऑफ झेलम भी कहते हैं। ये युद्ध जो हुआ ये 326 बीसी में हुआ। कब हुआ? 326 बीसी में हुआ। और इस युद्ध को हाइडेस्पीस का युद्ध यानी बैटल ऑफ हाइडेस्पीस भी कहा जाता है। ठीक, यूनानी जो राजा था, मैसिडोनिया का जो राजा था सिकंदर, वो जब इंडिया की तरफ अपने विश्व विजय अभियान पे निकला और भारत की तरफ आया तो भारत में उसे चुनौती मिली पोरस नाम के राजा से। सिकंदर और पोरस के बीच ये युद्ध लड़ा गया। पोरस का जो राज्य था वो झेलम और चिनाब नदियों के बीच स्थित था, इसे मध्यवर्ती देश भी कहा जाता है। इस युद्ध में सिकंदर की सहायता तक्षशिला के राजा आम्भी या आम्भीक के द्वारा की गई और इसकी वजह से उसे थोड़ा सा एज मिला। इस बैटल में पोरस सिकंदर के हाथों हार गया, लेकिन उसे क्षति भी पहुंची सिकंदर को, और वो क्षति ये थी कि इसी युद्ध के दौरान पोरस के भाई अमर ने सिकंदर के घोड़े बुकेफाल को मार डाला था, और सिकंदर का ये वो घोड़ा है जिसके नाम पे सिकंदर ने भारत में एक नगर भी बनाया। अब बात करते हैं कि इस युद्ध ने भारत की इतिहास की दशा और दिशा को कैसे बदला। ये जो हाइडेस्पीस का बैटल है, इसने यूनानी सभ्यता और भारतीय सभ्यता के कंपोजिट कल्चर को क्या किया, डेवलप किया। भारत पहली बार ग्लोबल दरवाजे पर खड़ा था और हमने यूरोप की बहुत सारी चीजों को अपनाया। इसी युद्ध के बाद आप आगे देखते हैं कि इंडिया में जो आर्ट एंड कल्चर है वो भी चेंज होता है और हमारे यहाँ यूनानी कला का मिश्रण होता है, हमारे खान पान में यूनानी चीज़ें दाखिल होती हैं। भारत जो है वो यूरोप के दरवाजे तक पहुंचता है और हम मसालों का और कपड़ों का ट्रेड शुरू करते हैं। और इसी में आप आगे पढ़ते हैं कि भारत की काली मिर्च को क्या कहा जाने लगा, काला सोना कहा जाने लगा या यवन प्रिय कहा जाने लगा। तो इस तरह से भारत के इतिहास की दशा और दिशा बदलने में इस युद्ध ने बहुत बड़ा रोल अपनाया। अगली वीडियो में हम किसी नए बैटल पर चर्चा करेंगे जिसने भारतीय इतिहास को बदल कर रख दिया। तब तक के लिए देखते रहिएगा exampur का टीचिंग स्कूल। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।